हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टुमा यूटूब चैनल तो बच्चो आज हम लोग जानेंगे वाटर कलर्स के नेम और ए बी सी डी को पढ़ना लिखना तो आए मैं आपको पहले बताती हूँ कलर्स के नेम यह कौन सा कलर है यह है पिंक कलर यह है देखे ब्राउन कलर और यह है आरेंज कलर तो आए अब मैं आपको ए बी सी डी पढ़ना बताती हूँ पहले क्या आता है पहले आता है ए ए मिन्स क्या होता है ए मिन्स होता है एलिगेटर तो आए अब हम लोग ए में कलर्स को फिल करते हैं यह कौन सा कलर है यह है पिंक कलर पिंक कलर हम लोग ए में फिल कर तो देखें A में हमने कौन से कलर को फिल किया पिंक कलर को A के बाद क्या आता है A के बाद आता है B B में होता है बटरफलाई तो आयब हम B में कलर को फिल करते हैं यह कौन सा कलर है, यह है ब्राउन कलर, ब्राउन कलर हम बी में फिल करेंगे, बी मीन्स होता है बटरफ्लाई, बटरफ्लाई मीन्स होता है तितली, तो देखें बी में कौन सा कलर फिल हुआ है, ब्राउन कलर, बी के बाद क्या आता है, बी के बाद आता है सी, क्या आता है बच तो देखें C में Phil करते हैं. C के बाद क्या आता है? C के बाद आता है D. D means होता है duck. क्या होता है D means? D means duck होता है. और यह कौन सा color है? यह है ist orange color. orange color से हम लोग D को color करते हैं. Duck means क्या होती है? duck means होती है betka. तो देखे बच्चो डी में कौन सा कलर फिल हुआ है आरेंज कलर डी के बाद क्या आता है डी के बाद आता है ई ई मीन्स होता है एलिफैंट क्या होता है ई मीन्स ई मीन्स एलिफैंट होता है और ये कौन सा कलर है ये है ब्राउन कलर elephant means होता है हाथी क्या होता है elephant means elephant means हाथी होता है ये में हमने brown color को fill कर दिया इके बाद क्या आता है इके बाद आता है f f means क्या होता है fish होता है तो आए हम लोग f में color को fill करते हैं ये कौन सा color है ये है pink color pink color से हम लोग f को color करेंगे f means होता है fish फिस मिन्स होती है मचली तो बच्चो एफ में कौन सा कलर फिल हुआ पिंक कलर तो आप लोग भी ऐसे पढ़िए और आगे बढ़िए ओके बच्चो बाबाई थैंक यू